हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। तो class 12th maths का सोल्यूशन लो भैया, पूरे वीडियो आपको मिलेंगे, पूरे क्वेश्चन का सोल्यूशन। वीडियो को अंत तक देखना, सारे आपको ऑब्जेक्टिव भी इसी में करा दिया जाएगा, क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैंने करा दिया, लेकिन फिर भी लास्ट में आपको ऑब्जेक्टिव भी इस पे दे दिया जाएगा। तो देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सोल्यूशन आपको बस स्क्रीनशॉट लेना है, है ना, मात्र दो सेकंड तीन सेकंड रुका करूंगा, या तो वीडियो को पुश करना है, ठीक है। आपको तो सबसे पहले मैं बात बताना चाहता हूं कि यदि इसका पूरा पीडीएफ नोट्स लेना है तो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा कि कैसे आपको पीडीएफ नोट्स मिलेगा, इसलिए वीडियो को अंत तक देखते रहो, ठीक है। तो चलिए ये क्वेश्चन क्रमांक सिक्स का आगे इसको अपन क्या करते हैं, पुश करते हैं। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स कंप्लीट, ठीक। तो स्क्रीनशॉट ले लो, दस दस सेकंड का हर, है ना, टाइम में दूंगा मैं, दस सेकंड का रोकूंगा कि दस सेकंड में आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लो। केवल स्क्रीनशॉट लेना, पूरा सोल्यूशन यदि मैं दे रहा हूं तो आप लोगों को इतना दायित्व है कि शेयर करना तो बनता है मेरे भाई, ठीक। ये क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन देखो, क्वेश्चन नंबर सेवन देखो, है ना, प्रूव करना है जो भी, तो यहां पर क्वेश्चन नंबर सेवन आपको दिख रहा होगा। पांच सेकंड से सात सेकंड तक टाइम रहता है, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लिया करो। आगे बढ़ाएं, चलिए ये हो गया आपका, ठीक है। आपको इस पे पूरा x और y का वैल्यू निकालना है, तो x का मान चार बटे तीन आएगा, ठीक है। चलिए आगे देखा जाए, ये हो गया आपका x का मान कितना, चार बटे तीन। तो क्वेश्चन नंबर आपका कौन सा क्वेश्चन था ये, तो क्वेश्चन नंबर आपका था क्वेश्चन नंबर सेवन, तो ये क्वेश्चन नंबर सेवन आपका कंप्लीट। चलिए क्वेश्चन नंबर एट देखो, क्वेश्चन नंबर एट फटाफट स्क्रीनशॉट लेना आपको। क्वेश्चन नंबर एट हल अथवा है, x बराबर दे के रखा, y बराबर दे के रखा, हमको dy upon D x निकालना है। पहले अपन ने यहाँ पर पहले में t के सापेक्ष समाकलन अवकलन कर दिया, फिर y में t के सापेक्ष कर दिया। इसके बाद स्क्रीनशॉट ले लो भैया फटाफट, और फिर भाग दे दिया अपन ने d y upon d x, d y upon d t, d x upon d t, आ गया अपना d y upon d x बराबर कितना आ गया टी, ठीक है। तो पूरा करेक्ट आंसर है, बिल्कुल चिंता मत करना, सोल्यूशन पूरा दे रहा हूं, वीडियो को अंत तक देखना, पूरा चीजें मिलेगा आपको, अच्छा विधिवत जानकारी, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखो, क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका, पूरा स्क्रीनशॉट लेते चलो, दस सेकंड का आपको समय दे रहा हूं ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो, ठीक है स्टूडेंट। चलिए फटाफट करें, जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो, ठीक। क्वेश्चन नंबर नाइन हो गया, इसके बाद आप देख सकते हो ये, ठीक है, तो ये हो गया आपका कंप्लीट। आशा उम्मीद है कि ये बिल्कुल आप स्क्रीनशॉट ले लोगे। क्वेश्चन नंबर नाइन हो गया कंप्लीट। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका चाहिए टेन, तो ये है आपका question number ten. Question number ten आ चुका है भैया, है ना, y बराबर under root ten x square, ये है क्वेश्चन नंबर टेन। दोनों पक्षों में x के सापेक्ष अवकलन करो फटाफट, तो ये आपका आ जाएगा पूरा कंप्लीट। आशा और उम्मीद है कि बिल्कुल सिंपल तरीके से समझ में आ गया होगा। और देखो यार, ज्यादा आपको सिर्फ नोट डाउन तो करना है, तो नोट डाउन करते चलो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ा देता हूं, पांच सेकंड का समय दे रहा हूं, तो आप लोग पुश करके वीडियो को पुश करो और देखो और लिखो, ठीक है। कंप्लीटली समझ में आ रहा है मैं क्या कह रहा हूं? चलो भैया आगे देखो, ठीक। तो स्क्रीनशॉट ले लिया करो, ठीक है। ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर टेन, तो क्वेश्चन नंबर टेन कंप्लीट। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका इलेवन, तो ये क्वेश्चन नंबर इलेवन है, दिया गया फलन है, इस पर हमको वर्धमान और ह्रासमान निकालना है। पांच सेकंड का समय, वीडियो थोड़ा लंबा होगा लेकिन पूरे सोल्यूशन आपको करना, कहीं भटकने की जरूरत नहीं है। Shiv Coaching Classes आपके लिए परफेक्ट है, सारा चीज उपलब्ध कराएगा, ये आपसे मेरा वादा है, हर सब्जेक्ट का सोल्यूशन। चलिए आगे देखो, स्क्रीनशॉट बस लेते चलो, बेहतरीन ढंग से आप लिखो, पूरे नंबर आपको मिल जाएंगे, ठीक है। इसके बाद आपका यहाँ पे लास्ट स्टेज, यहाँ तक, ठीक है, यहाँ तक ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर कौन सा, तो ग्यारह। इसके बाद क्वेश्चन नंबर बारह, देखो फटाफट करा रहा हूं तो आप लोगों का दायित्व है कि यदि यार पूरे क्वेश्चन करा रहा हूं तो आप लोग तो लाइक तो बनता भैया, ठीक है। तो ये लोग क्वेश्चन नंबर बारह, क्वेश्चन नंबर बारह है आपका, स्क्रीनशॉट लेते चलना, पांच सेकंड का समय देता हूं मैं आपको, आगे बढ़ा दूं। ये हो गया क्वेश्चन नंबर बारह कंप्लीट, ठीक है, क्वेश्चन नंबर बारह कंप्लीट हो गया। इसके बाद भैया क्वेश्चन नंबर तेरह, देखो क्वेश्चन नंबर तेरह, क्वेश्चन नंबर तेरह सोल्यूशन है भैया, आप लोगों के लिए मेहनत करता हूं यार, प्लीज सब्सक्राइब तो बनता है यार, सब्सक्राइब कर लो, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लो आप लोग, ठीक है स्टूडेंट। आप लोगों के लिए, आपके लिए मैं आप मेहनत करता रहता हूं तो आप लोगों का इतना बनता है, शेयर भी जरूर कर देना। चलिए ये आपका स्क्रीनशॉट लेने का वक्त है, फटाफट स्क्रीनशॉट लो, आपको सारे क्वेश्चन कराए जा रहे हैं। तो चलिए भैया इसके आगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, चौदह, देखो क्वेश्चन नंबर चौदह, स्क्रीनशॉट लो, वीडियो को रोक लियो, लिख लो, इसके बाद आगे बढ़ो। पांच सेकंड का वक्त है, आप आसानी से लिख सकते हो, ठीक है। चलिए भैया आगे देखो, स्क्रीनशॉट ले लिया करो, अन्यथा आप सोचोगे कि है ना बिना स्क्रीनशॉट तो आप नहीं कर पाओगे, सिंपल तरीका। चलिए आगे देखा जाए तो ये हो गया आपका, ठीक है, ये आपका दस बटे तीन, ठीक, इसका भी इतना कंप्लीट नहीं हुआ है, इसके बाद भी आगे है सोल्यूशन। ये क्वेश्चन नंबर भी चौदह ही चल रहा है, क्वेश्चन नंबर चौदह ही चल रहा है। चलो ये हो गया आपका फाइनल कंप्लीट। और क्वेश्चन नंबर पंद्रह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखो, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह ये हो गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर कौन सा है, पंद्रह हो गया, ठीक, क्वेश्चन नंबर पंद्रह देख लो, ठीक है। और ये आप ले लो भैया स्क्रीनशॉट फटाफट। अच्छा अब ऑब्जेक्टिव करा दो, क्वेश्चन नंबर पंद्रह तक हो गए ना, ऑब्जेक्टिव करा दो फटाफट, ऑब्जेक्टिव करा देते अपन, है ना। तो class 12th maths revision देखो, पहला नंबर है ऑब्जेक्टिव, है ना, पहला देख लो ऑब्जेक्टिव। और इसके बाद ये आपका दूसरा नंबर ऑब्जेक्टिव है, ठीक है, दूसरा नंबर देखो भैया। और इसके बाद आपका है ना तीसरा नंबर देखें, प्रश्न क्रमांक तीन, प्रश्न क्रमांक तीन का ऑब्जेक्टिव।
और इसके बाद प्रश्न क्रमांक चार। ऑब्जेक्टिव इसलिए करा रहा हूं ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो, हालांकि एक वीडियो बना चुका हूं ऑब्जेक्टिव का। तो पंद्रह क्वेश्चन आपको करा दिए। और हाँ, अब आपको एक जरूरी इंफॉर्मेशन, यदि आपको इसका पूरा नोट्स लेना है, अब क्वेश्चन नंबर फाइव देख सकते हैं, तो इस नंबर पे आप कंटेक्ट करें, कंटेक्ट करें, सीधे फोन लगाएं, व्हाट्सएप मैसेज करें, संतानवे बावन संतानवे बावन निन्यानवे सत्तर पचहत्तर निन्यानवे सत्तर पचहत्तर, ये आपका कंटेक्ट नंबर है भैया मेरा। इस पर आप कंटेक्ट करो। इसके थोड़े से चार्ज लगेंगे, बहुत ज़्यादा चार्ज नहीं देना पड़ेगा, आपको पूरा पीडीएफ मिल जाएगा, जिससे आपको परेशानी नहीं होगी। यदि पीडीएफ नोट्स चाहिए तो पूरा पीडीएफ मिल जाएगा। तो आशा और उम्मीद है कि ये आपको वीडियो पसंद आई, पसंद आए लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।